जै श्री किष्णा जै महाकाल दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी चैनल तिवारी जोती में दोस्तो आज में इस वीडियो में या जानकारी देने वाली हों कि तुलिसी के पौधे की किस प्रकार से पूजा अराधना करने चाहिए तुलसी का पौधा सास्त्रों में क्यों महत्यपोन बताया गया है तुलसी के पौधे की पूजा करने से किस देवी देवता की किरपा प्राप्त होती है और इससे आपकी जीवन में क्या-क्या परिसानिया दूर होती है इसके बारे में आज की इस वीडियो में मैं आपको विस्तार से बताने वाली हूँ दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजेगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सेर करें और हमारी चैनल को सस्क्राइब करें तो दोस्तों सबसे पहले मैं यह बताना चाहूंगी कि हमारे हिंदू धार्मिक मानिताओं में तुलसी की पूजा करना बहुत ही महतिपूर और सुब माना जाता है तुलसी माता की पूजा करने से स्रीहरी भगवान विष्णु और माता लच्मी की विशेश कर किरपा प्राप्त होती है या पोधा अगर आप अपने घर में लगाते हैं और प्रति दिन इसकी पूजा अराधना करते हैं तो इससे आपके घर में सुक सांती बढ़ती है और सका इनी हमारी धार्मित मानेताओं के अनुसार दूसरा दोस्तों आपको तुलसी के पौधे की किस प्रकार पुजा करनी चाहिए दोस्तों तुलसी का पौधा बहुत ही सुभ होता है बीना नहायद होए आपको तुलसी के पौधे को बिल्कुल नहीं छुना चाहिए आप पौधे में धीरे धीरे डालते हुए उनका इस्मारन करते हुए भगवान विश्णु का इस्मारन करते हुए रोज प्राथना करें और प्रभु से विंती करें मा तुलसी से विंती करें कि आपके जीवन में जो परेसानी है उससे वो छुटकारा दिलाएं दोस्तों तुलसी की पौधे की पूजा करने से घर में कभी वास्तु दोस्त नहीं होता है नकारात्मा कुर्जा का कभी भी संचार नहीं होता है बड़ी से बड़ी विपदा आने से तल जाती है और कापी सारी ऐसी परिसानिया हैं जो अपने आप ही खतम हो जाती है और हमें पता ही नहीं चलता मा तुलसी का पोधा अगर आप घर में लगाते हैं और आपके घर में बहुत जादा नेगेटी उर्जा है तो आप देखेंगे कि तुलसी का पोधा अपने आप ही सूख जाता है यह दर्साता है कि आपके घर में बहुत ही जादा नेगेटिव उड़ जा है लेकिन दोस्तों यह जो तुलसी का पोधा होता है आपकी घर की जो भी परेसानिया है जो भी नेगेटिव उड़ जा है जो भी दोसे उसे अपनी और खीच लेता है और आपको सुख सांती और वैभों की प्राप्ति करता है दोस्तों तुलसी का पोधा हर किसी को लगाना चाहिए और रोज प्रतिदी पानी डालना चाहिए और रातरी के समय तुलसी के पोधे के बाजु में एक दिया भी जलाना चाहिए ऐसा करने से आपके जीवन में सदे उजाला रहेगा और आपके जीवन सुख सांती और वैभों से हरपूर रहेगा इसलिए दोस्तों इसे जरूर करें और इसका लाब उठाएं तो आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जै सिव संभू जै महाकाल जै मातुल सी लिखत चरूर बताएं